Hello friends, welcome to my channel home cook. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सोयाबीन मंचुरियन, जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है, बहुत क्रिस्पी क्रंची लगता है ये और बहुत जल्दी बन जाता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ मैंने सारी चीज़ों को काट लिया है। ये मैंने हरी मिर्च ली है, लंबी काट लिया है इसे मैंने। अदरक बारीक कटी हुई, लहसुन बारीक कटा हुआ, ये शिमला मिर्च लिया है मैंने, इसे चौकोर में काट लिया है मैंने स्क्वायर शेप में। प्याज को भी मैंने स्क्वायर शेप में काट लिया है बड़े साइज़ में। ये स्प्रिंग अनियन है, सॉल्ट एज पर टेस्ट। ये मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है और डेढ़ चम्मच मैदा लिया है मैंने। सोया चंक्स है ये, तो ये अभी ड्राई है, इसको हम सोक करेंगे थोड़ी देर के लिए। रेड चिली सॉस, विनेगर और डार्क सोया सॉस। तो सबसे पहले हम अपने सोयाबीन को गर्म पानी में डाल देंगे। तो यहाँ मेरे पानी गर्म हो रहे हैं, ये गर्म हो चुके हैं, देखिए बुलबुले आने चालू हो गए हैं। तो मैं इसमें डाल दूँगी और थोड़ी देर इसे इसी में रहने देते हैं। तो हमारे सोया चंक्स, अब हम गैस को ऑफ़ कर देते हैं। ये देखिए बॉयल हो रहे हैं, अब हम ऑफ़ कर देंगे। ये हमारे सोयाबीन फूल गए हैं अच्छे से। तो यहाँ मैंने इसे ठंडे पानी से धो लिया है। अब मैं इसके सारे पानी निचोड़ लूँगी हाथों से दबाते हुए। तो ये देखिए, तो ये मैंने काली मिर्च पाउडर लिया है और यहाँ मैं डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ और आधा चम्मच मैं बचा लूँगी इसे। और जितना मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है उतना ही मैं मैदा भी ले रही हूँ और इसे मिक्स कर लेते हैं और नमक डाल लेंगे थोड़ा टेस्ट के हिसाब से इसमें। अब इसे मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर लेते हैं क्योंकि बहुत ड्राई हो गया है, तो ज़्यादा नहीं, बस एक चम्मच ही हम पानी डालेंगे इसमें। देखिए बस, इससे ज़्यादा नहीं डालना है वरना ये गीला हो जाएगा। तो ये हमारा मैरिनेट हो गया है। अब हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे। तो ये मैंने कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल रखा है। अब ये गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके अपने सोयाबीन डाल देंगे।
तो मेरे सोयाबीन ज़्यादा हैं तो मैं दो ट्रिप में इसे डालने वाली हूँ। एक बार में ज़्यादा ना डालें वरना ये चिपक जाएंगे। और इसे एकदम डीप फ्राई कर लेना है। तो ये एकदम फ्राई हो चुके हैं। ये ऐसे भी बहुत टेस्टी लगते हैं, एकदम क्रंची लगते हैं ये। तो मैं ऐसे भी इसे निकाल के खा लेती हूँ थोड़ा सा। तो इसे मैं इसमें से मैं दो चार रखने वाली हूँ अपने लिए। तो ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं ये फ्राई होने के बाद। तो मैं दूसरी ट्रिप भी डाल दूँगी। तो दूसरी ट्रिप भी हमारी फ्राई हो चुकी है। चलिए अब हम निकाल लेते हैं इन्हें। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारे एकदम फ्राई हो गए हैं, एकदम क्रिस्पी क्रंची दिख रहे हैं ना आपको। तो ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ मैंने रख दिया है कढ़ाई और ये जो मेरा कॉर्नफ्लावर बचा हुआ था उसमें मैं थोड़ा पानी ऐड करके इसका घोल तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए, तो इसे साइड में रख देते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई रखा था, इसमें तेल डाला था एक चम्मच, गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी हरी मिर्च लंबी कटी हुई, अदरक और बारीक कटा हुआ लहसुन। हल्का इसे भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, इसमें सारे चीज़ कच्चे ही रहते हैं, एकदम फ्राई नहीं रहता है, बल्कि हल्का सा इसे सौते करना रहता है। तो ये हो चुके हैं। अब मैं इसमें प्याज और शिमला मिर्च डाल दूँगी और हाई फ्लेम पे इसे लाइट पिंक कर लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है इसे, वरना इसका क्रंचीपन चला जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। तो ये देखिए ये हो चुके हैं हमारे। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी अपने रेड चिली सॉस दो चम्मच के करीब। आपको और स्पाइसी चाहिए तो आप और ऐड कर सकते हैं इसमें। एक चम्मच मैं सोया सॉस डाल रही हूँ और एक चम्मच से थोड़ा कम विनेगर मैं डालूँगी। इसे मिक्स कर लेते हैं।
ये देखिए, अब मैं इसमें डालूँगी salt as per taste. Salt एकदम थोड़ा ही डालना है क्योंकि सोया सॉस में हमारा ऑलरेडी सॉस होता है और मैंने सोयाबीन में भी सॉल्ट डाला हुआ है। तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अब हम इसमें हाफ़ कप के करीब मैं डाल दूँगी पानी। मैं थोड़ा पानी ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि हमारे सोयाबीन ऑब्जॉर्ब करेंगे। तो ये मैं सोयाबीन भी अपने डाल देती हूँ इसमें और मिक्स कर लेते हैं इसे। अब जो मैंने घोल तैयार किया था कॉर्नफ्लावर का, अब मैं इसमें डाल दूँगी ताकि हमारी ग्रेवी थिक हो जाए और कोट कर सके अच्छे से सोयाबीन को। तो ये देखिए, जैसे जैसे ये पकेंगे वैसे वैसे ये कोट होते चले जाएँगे, गाढ़े हो जाएँगे हमारे ग्रेवी। तो ये मैं ड्राई बना रही हूँ एकदम। अगर आपको ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें थोड़ा पानी ऐड ऐड कर लें और ऐड और डाल दें। मैंने हाफ़ कप डाला है तो आप एक कप के करीब डालें। तो ये देखिए हमारे सोया मंचुरियन तैयार हैं। मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया और मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ और इसे मैं गार्निश कर दूँगी स्प्रिंग अनियन से। ये बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स खाने में, एक बार इसे आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो एंजॉय करिए सोया मंचुरियन को। और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Bye bye and take care.